बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज आप लोग एजुकेशन फॉर ऑल Forum के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से फिज़िक्स क्लास टेंथ का लेक्चर नंबर एट स्टडी करने जा रहे हैं, जिसका टॉपिक है relation between velocity, frequency and wavelength of a wave. आप लोग एक वेव के रिलेशन की बात करते हैं जिसमें आप लोग वेव की फ्रीक्वेंसी, वेव की velocity और वेव की जो frequency है उसको आप लोग रिलेट कर रहे होते हैं। आप लोगों ने इससे पहले जब आप लोग सिंपल हार्मोनिक मोशन को डिफाइन कर रहे थे, जो सिंपली क्या है, एक वाइब्रेटरी मोशन है, उसमें आप लोगों ने एम्पलीट्यूड को डिफाइन किया, वाइब्रेशन को डिफाइन किया, टाइम पीरियड को डिफाइन किया, frequency को डिफाइन किया। अब चूँकि वेव्स प्रोड्यूस होती हैं किसी भी बॉडी के वाइब्रेट करने से, मींस वेव्स प्रोड्यूस होती हैं एक मीडियम के पार्टिकल्स की वाइब्रेशंस की वजह से, तो इस वाइब्रेशंस में भी हम वेव्स के दौरान जो वाइब्रेशंस प्रोड्यूस होती हैं उनकी frequency को देखेंगे, साथ वेव्स की जो wavelength है उसका जिक्र करेंगे, और फिर wavelength जब वेव्स ट्रांसफ़र होती हैं एक पार्ट से दूसरे पार्ट की तरफ तो उनकी जो velocity होती है वो कितनी होती है उसको हम डिस्कस करेंगे। अब देखें, जब हम बात करते हैं एक वेव की, तो वेव बेसिकली हम नाम देते हैं एक डिस्टर्बेंस को जो एक जगह पर हम क्रिएट कर रहे होते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, और वही डिस्टर्बेंस आगे ट्रांसफ़र होती है, और वो डिस्टर्बेंस का ट्रांसफ़र होना उसी को हम नाम देते हैं प्रोपेगेशन ऑफ वेव, कि वेव एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रही है, ट्रांसफ़र हो रही है। अब यहाँ पर मैंने जिक्र किया है एक डिस्टर्बेंस का, एक खलल का, जो एक पॉइंट पर पैदा होता है और वो डिस्टर्बेंस, वो खलल आगे ट्रांसफ़र हो रहा होता है। तो उसमें जो एक डिस्टर्बेंस ट्रांसफ़र होती है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ, एक खलल जो मूव करता है वो एक ख़ास velocity के साथ आगे मूव कर रहा होता है। एक जो डिस्टर्बेंस है, आप लोग मीडियम में एक जगह पर डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हैं, उसको वाइब्रेट करने पर मजबूर कर रहे हैं, मीडियम के particles at that point vibrate करना शुरू कर देते हैं, वही डिस्टर्बेंस आगे मूव करती है। तो बेसिकली उस डिस्टर्बेंस की जो velocity है उसी को हम नाम देते हैं वेव velocity का। अब जो वेव velocity है उसको हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, मैं ज़रा उसकी तरफ जा रहा हूँ। वेव velocity, वेव velocity, जब वेव velocity की बात कर रहे हैं आप लोग तो वो क्या होगा, सिंपली आप लोग उसको लिख सकते हैं displacement over time means wave की जो velocity है उसको d over t से आप लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। आप लोगों ने वेव velocity को डिफाइन किया कैसे भला? आप लोग कहते हैं कि वेव का प्रोपेगेट करना बेसिकली एक डिस्टरबेंस का मूव करना ही है। तो डिस्टरबेंस एक जगह से दूसरी जगह जितनी velocity के साथ मूव करती है वही बेसिकली होगी वेव velocity, जिसको हम यूं डिफाइन कर रहे हैं। अब हम एक बात सपोज करते हैं, कैसे भला? हम कहते हैं कि जो डिस्टरबेंस है ना वो एक जगह से मूव करते हुए दूसरी जगह तक पहुंचती है और उसने जो टाइम कंज्यूम किया है ना वो हम कहते हैं कि वो वेव के टाइम पीरियड के इक्वल है। अब टाइम पीरियड को आप लोग डिफाइन कर चुके हैं कि जब एक बॉडी वाइब्रेट करता है अबाउट अ मीन पोजीशन तो अपनी वाइब्रेशन का एक राउंड कंप्लीट करने के लिए उसको एक टाइम रिक्वायर्ड होता है, उस टाइम को हम टाइम पीरियड का नाम देते हैं। हम यहां पर सपोज ये कर रहे हैं कि वेव velocity के अंदर वेव एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक अगर ट्रांसफर होने में टाइम कंज्यूम करती है equal to time period, in that case wave ने जो डिस्टेंस ट्रेवल्ड किया होगा d, या जिसको हम डिस्प्लेसमेंट भी कह रहे हैं, ये डिस्प्लेसमेंट वेव की wavelength के इक्वल होगा। यानी हम एक बात सपोज कर रहे हैं, हमने एक प्रॉब्लम को सॉल्व करना है और प्रॉब्लम, किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए स्टार्ट में हम कुछ अजम्पशंस बनाते हैं और उन अजम्पशंस की मदद से हम प्रॉब्लम के फाइनल सॉल्यूशन की तरफ पहुंच जाते हैं। तो हम यहाँ पर एज्यूम क्या कर रहे हैं कि हमारा जो टाइम यहाँ पर कंज्यूम हो रहा है बेसिकली ये टाइम टाइम पीरियड के इक्वल है, वेव के टाइम पीरियड के इक्वल। और अगर वेव एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रांसफर होने में जो टाइम कंज्यूम कर रही है वो वेव की wavelength के इक्वल है, तो जो उसने डिस्प्लेसमेंट कवर किया है वो वेव की wavelength के इक्वल होगा। सो मैं इसी इक्वेशन नंबर वन को यूं लिखता हूं, डिस्प्लेसमेंट को मैं लैम्डा यानी wavelength से और इस स्मॉल टी को कैपिटल टी यानी टाइम पीरियड से मैं रिप्लेस कर देता हूं और मेरे पास यही इक्वेशन वन इक्वेशन टू में कन्वर्ट हो जाती है। मैंने यहां पर जो डिस्कशन बताई है वो यहां पर बेसिकली आप लोगों को लिखना पड़ेगी, ठीक हो गया। अब इसमें v is equal to lambda over t हो गया। अब इसमें मैं इसी ये जो इक्वेशन है इसको एक और फॉर्म में लिख सकता हूं। ये जो t है इसको वन ओवर टी करके मैं अलग कर लेता हूं और यहां लैम्डा मैं अलग और इसको मैं नंबर टू दे देता हूं। ऐसा करने का भी एक ख़ास मकसद है ताकि मेरे पास ये जो वन ओवर टी है इसकी मैं वैल्यू यहाँ पर कोई और पुट कर सकूं, क्योंकि मैं यहाँ v is equal to d over t से चला हूँ और पहुंच गया हूँ v is equal to lambda over t। अब मेरे पास t टाइम पीरियड है और हम जानते हैं जो frequency है, as frequency Frequency is the reciprocal of time period. Frequency time period के रेसिप्रोकल के इक्वल होती है, यानी टाइम पीरियड के उलट होती है। Means F is equal to one over T. Frequency किसके इक्वल होती है? टाइम पीरियड के रेसिप्रोकल के इक्वल होती है, टाइम पीरियड के उलट होती है। इसका मतलब ये हुआ कि मैं ये वाली जो वैल्यू वन ओवर टी की है जो कि फ्रीक्वेंसी के उलट आ रहा है, इसको मैं इक्वेशन नंबर टू में पुट कर सकता हूं। By putting this value in equation number two, by putting this value in equation number two, मैं इस वैल्यू को इक्वेशन नंबर टू में पुट करता हूं, यानी वन ओवर टी की जगह मैं ये फ्रीक्वेंसी लिख सकता हूं, क्योंकि ये जो टाइम पीरियड है उसका रेसिप्रोकल ये फ्रीक्वेंसी के इक्वल आ जाता है। सो वी बराबर आ जाएगा वन ओवर टी की बजाय मैं लिखूंगा एफ और साथ ये लैम्डा वैसे का वैसे। अब यहां पर हमारे पास एक इक्वेशन आ गई है, एक छोटा सा प्रूफ है, सिंपल सा प्रूफ है, v is equal to F lambda. ये जो इक्वेशन आई है इस इक्वेशन को हम नाम देते हैं वेव इक्वेशन का। This is known as wave equation. इस इक्वेशन को क्या हम नाम देते हैं? वेव इक्वेशन का नाम देते हैं। वेरी सिंपल, आप लोग कहां से स्टार्ट लेते हैं? इस फार्मूला से। इसमें डिस्प्लेसमेंट को आप लोग wavelength के इक्वल पुट कर देते हैं और टाइम को आप लोग टाइम पीरियड के इक्वल पुट कर देते हैं। फिर वन ओवर टी जो कि फ्रीक्वेंसी का रेसिप्रोकल है, इसकी जगह एफ पुट करते हैं, एक रिलेशन बन जाता है। अब यहां पर वी क्या है? That is the velocity, F frequency और लैम्डा ये क्या है? wavelength. तो ये एक रिलेशन आ रहा है velocity, frequency और wavelength के दरमियान, और इस रिलेशन को जिसको हम एक इक्वेशन की मदद से जाहिर कर रहे हैं, ये इक्वेशन कहलाती है वेव इक्वेशन। अब ये एक इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है आप लोगों के सिलेबस के अंदर, क्लास टेन चैप्टर नंबर टेन, उसका ये वाला जो पोर्शन है बिल्कुल छोटा सा है और वेरी इजी, बहुत आसान, और ये लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर भी आ सकता है। कैसे आ सकता है? दो तीन तरीके हैं लॉन्ग क्वेश्चन पूछने के। सबसे पहले तो वो ये कह सकता है explain a relation between velocity, frequency and wavelength of a wave.
या फिर वो यूं भी पूछ सकता है derive wave equation, wave equation को ड्राइव करके हमें दिखाओ, फिर भी आप लोगों का टॉपिक यही बनता है। या फिर वो यूं भी कह सकता है prove that v is equal to F lambda. हमें ये प्रूव करना हो तो फिर भी स्टेप बाय स्टेप यही काम हमें करना पड़ेगा। और फाइनली एक इक्वेशन आती है जिसको हम वेव इक्वेशन का नाम देते हैं, v is equal to F lambda, very famous equation. और ये जो इक्वेशन है ये हम ट्रांसवर्स वेव्स के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं और लॉन्गिट्यूडनल वेव्स के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। बोथ टाइप्स ऑफ वेव्स, जो मैकेनिकल वेव्स की हमने टाइप्स पढ़ी हैं, दोनों के लिए ये वाला जो फार्मूला है ये एप्लीकेबल है वेव इक्वेशन। अब इसी वेव इक्वेशन जिसको हमने स्टडी किया है इसी की बेस पर इससे मिलता जुलता एक न्यूमेरिकल यहाँ पर सॉल्व करेंगे, एग्जाम्पल 2.2। अब इसके डाटा की तरफ अगर हम जाएं, इसके डाटा में देखें, सबसे पहले तो frequency गिवन है। वो कहता है कि wave moves on a slinky, slinky के ऊपर एक वेव मूव कर रही है विद frequency ऑफ 4 हर्ट्ज। सबसे पहले डाटा के अंदर मैं इसकी frequency लिखता हूं, frequency of wave that is 4 hertz. इस frequency के साथ जो दूसरी चीज दी हुई है that is wavelength. मैं लिखता हूं wavelength, सिंपल wavelength लिख लें या आप लोग wavelength ऑफ अ वेव लिखें, लैम्डा दैट इज 0.4 मीटर। हमने फाइंड आउट क्या करना है, वो कहता है what is the speed of the wave. हमने इस वेव की स्पीड फाइंड आउट करनी है। मैं लिखता हूं speed of wave that is v, ये हमने करनी है फाइंड आउट। हमारे डाटा में दो चीजें गिवन है और थर्ड वन हमने करनी है फाइंड आउट। तो इसको करता हूं सॉल्व। इसको सॉल्व करने के लिए मैं सिंपल सा फार्मूला अप्लाई करूंगा जो हम अभी पढ़ रहे थे, वेव इक्वेशन। मैं लिखता हूं by using wave equation, by using wave equation. आप लोग वेव इक्वेशन इस्तेमाल करेंगे, v is equal to F lambda. Wave equation आप लोग सिंपली यूज कर रहे हैं, frequency भी गिवन है, वेव भी गिवन है, wavelength भी गिवन है। frequency है 4 हर्ट्ज जबकि wavelength है 0.4। जब आप लोग इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या बनेगा, it will gives you 1.6 metre per second. आप लोगों का आंसर आ जाएगा। मींस आप लोगों ने frequency और wavelength की मदद से वेव की स्पीड फाइंड आउट कर ली है। अब इस एग्जाम्पल को अगर आप लोग देखें, ये एग्जाम्पल एक छोटी सी एग्जाम्पल है, सिंपल आप लोग वेव इक्वेशन इस्तेमाल करके स्पीड फाइंड आउट कर सकते हैं। ये शॉर्ट क्वेश्चंस में भी बाज़ औक़ात पूछ ली जाती है।
तो ये दोनों जो चीज़ें हैं, एग्जाम्पल हो या फिर ये टॉपिक हो, ये दोनों एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सिंपल सी बात है, इसमें कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। तो ये था आपका lecture नंबर 8, जिसमें हमने वेव इक्वेशन को डिस्कस किया है और उसके साथ साथ वेव इक्वेशन को अप्लाई करके एग्जाम्पल नंबर 2.2 हमने कर ली है सॉल्व। अगर आप लोगों ने इस लेक्चर से मुतल्लिक कोई बात पूछनी हो, कोई कमेंट करना हो, तो आप हमारे कमेंट सेक्शन के अंदर जा सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अल्लाह हाफिज़।